हेलो एवरिबरीबन आज फाइनली एक एसपेरेंट की लाइफ में मतलब जो रिजल्ट का डे होता है वो तो अलगी होता है और उसकी खुसी भी अलगी होती है और उस दिन का मतलब आपकी अलगी फीलिंग्स होती है तो आज वही दिन है अभी एससी सीजल 2020 का रिजल्ट आप और मेरा आउटी हो मोता है और हैं और किसी आगे एक्जाम के लिए प्रपरिशन कर रहे हैं तो हमारा रिजल्ट आउट हो चुका एंज इब वह दिन से यह ति रिजल्ट एक महीने से वेट रहे थे एक एक दिन गिन रहे थे कब आएगा कब आएगा Twitter campaigns वगएरा सब कुछ किया so finally मतलब and goods is everything is good तो मतलब अंत बला तो सब बला वही वाली चीज हुई finally S.S.C. C.G.L. के थूँ preparation करते हुए आपको मतलब S.S.C की तियारी कर रहे हुआ आप और उसके थूँ आपको S.S.C. C.G.L. क्रेक कर वाप और वह भी S.C.C.C की एक सब्सक्राइब की पोस्त लो तो वह एक ड्रीम ही होता है के हार एस-बेरंaison का होता है वह ड्रीम तो आज वही ड्रीम मेरा पूरा हुआ है तो आप लोगों को जादा कुछ तो नहीं है इस वीडियो के अंदर मेरे इतना रही बताना था कि हां बहुत सारे लोग पूछ भी रहे थे कि आपका कौन सा कौन सी पोस्ट मिली तो मुझे प्रिवेंटिव ओफिसर की जोब मिली है प्रिवेंटिव ओफिसर चालिस सो ग्रेट पे की नोकरी होती है ऐसे सीजियल के थूँ इस पे लगा इस पोस्ट के उपर रिक्रूट्मेंट हो होगेगा तो मतलब चालिस सो ग्रेट प्याज फाइनली हो गया है इतने लंबे प्रिपरेशन का टाइम इतने स्ट्रगल इतनी जर्नी एवर्ट अब ऐसे लगता है जिस दिन सेलेक्शन हो जाता है कि मतलब हर चीज जो भी जर्नी में हुई जो कुछ भी हुआ सब कुछ था सब कुछ और अभी थोड़ा सा आपको लेट वीडियो मिल रही होगी यह की और मतलब क्या होता है कि जो यह रिजल्ट का दिन होता है ना और मुझे ऐसे लगता है कि बस इसी दिन के लिए पढ़ रहे होते हैं अगर जिन लोगों का अभी तक सेलेक्शन नहीं हुआ है तो लोगों को मैं स्पेशली बताना चाहूंगी यह चीज कि मलब जितनी भी चीज होती है ना वो सारी इस दिन पर आके ऐसे हो जाता है कि हां everything was worth जो भी आपने कुछ किया failures भी हुए success भी हुए सब कुछ हुए इस दिन पर आके कैसे worth हो जाती है वो जब आप parents की नजरों में वो खुसी देखते हो वो उनके मलब वो proud होते हैं कि हां उनके बच्चे selected हो रहे हैं उनके बच्चे कुछ अच्छा कर रहे हैं तो बस मुझे तो ऐसे लगता है सिरफ वो दिन को ही एक time से आप कह सकते हो enjoy करना या उस चीज को जीना ही बहुत बड़ी चीज होती है आज तक पहले भी मेरे जो selection हो हैं उनके time पर मैं unfortunately कह सकते हो या फिर season की preparation में S.S.C. की preparation की वज़े से ही मैं parents के साथ नहीं थी first time पर भी second time पर भी तो आज finally मैं उनके साथ थी तो बस मैंने वो moment को enjoy किया उनके साथ time spent किया result आया उनकी वो खुसियां वो रिस्तेदारों को बताना कि हां selection हो गया है बस वही चीजों में लगे वे थे फिर मैंने सूचा कि एक बार वीडियो बना के भी बता देती हूं कि आप लोग भी अब अब ही मेरी जर्नी वीडियो अवेटीड है बहुत दिन से आप लोग बोल भी रहोगी मेडम अपनी पूरी जर्नी की वीडियो बनाओ तो देखते हैं वो भी करते हैं थैंक्यू सो मच पोर सपोर्टिंग मी और आज तो थैंक्यू सो मच टू पेरेंट्स टू टू टीचर जिन जिन की वज़े से इतना सब कुछ हम अचीव कर पाए जहां से हमने इंगलिस में जीरो होने वाले लोगों ने आज यह चीज अचीव कर ली हैं उन्हें से पढ़के अपनी मेहनत से इस जर्नी में ऐसा नहीं होता है कि आप सिरफ अकेले आपकी मेहनत होती है मुझे तो कुछ नहीं है बोलने के लिए अभी तो बस इतना ही है कि अगर मैं कर सकते हो ना तो आप लोग भी डेफिनेटली कर सकते हो कभी ना कभी मैं अपनी जर्नी शेयर करूंगी तो उसमें आप देखना कि कैसे मैंने बिल्कुल जीरो से अपनी चीजों को स्टार्ट किया था बि अपने पता था कि बीजिट और नहीं कोई नहीं था बस मुठा कि अपने त्यारी में लग गए नहीं पता था यह की सके लिंप पर द्यूब कर लेते हो तो उसके बाद रगता सब सैने कि अगा oppos with भी मैनत कर रहे हो तो आपकी लाइफ में भी बहुत जल्दी ये दिन आएगा बहुत जल्दी आपके पैरेंट्स भी प्राउड फील करेंगे थेक्यू सो मच पो वोचिंग इस वीडियो तिल है बाइबाइ